नमस्कार स्वागत है आप सभी का जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने पार्ट वन में बहुत ही इंपॉटेंट लेस्न के बारे में डिस्कस किया विच नेम इज एलाइट टू गॉट अब इस लेस्न का यह है पार्ट टू एलाइट टू गॉट इस टेक्स्ट बुक टेक्स्ट बूक फश्ट फ्लाइट और 10 यह पाठ्या पुश्टक है टेक्स्ट बूक है फिस्ट फडॉट एसी का यह फिस्ट लेशन है अ लेटर टू गॉट गॉड बाइज जी एल फीनितेश जी एल फेनितेश बहुत ही इंट्रेस्टिंग स्टोरी है ये और किस प्रकार इस स्टोरी में एक फाम प्येट के बारे में दड़िविश्वास के बारे में किस प्रकार एक जो ग्रीब किसान एक पुआ फाम है लैंचो उसका फाम फ्हेत भगवान ही बड़ा दृडवी स्वास है और वो भवान की नाम लेटर लिखता है बड़ा अधभुत दृश्य पेश हो जाता है इसमें तो हमने फर्स्ट पार्ट में डिटेल में हमने समरी के रूप में डिसकस किया तो एक वाइदा आप से चाहता हूं कि पहले हम आप फर्स्ट फ्लाइ समरी के रूप में देखेंगे या पार्ट वो को देखेंगे तो आपके चीतरे से त्यारी हो जाएगे आपको रट्टा नि लगाना पड़ेगा फिर नहीं तो रट्टा लगाएंगे एक इसमीनेशन में फिर दिक्कत आईगा आपको आनसर देने में ठीक है ना तो से सहता की अपील करता है भरवान के नाम पत्तर लिखता है और किस प्रकार पॉस्ट ओफिस के इंप्लॉई उसके मदद करते हैं फिर भी उनको बंच ओफ क्रूक्स कह देता है ठोगों का टोला कह देता है उसको बड़ी एक विदमना की स्थितिति बन जाती है इसमें तो हम फिर पार्ट वन को द्यान से वोच करना है पहले रीड करना है पूरे लेशन को टेक्स बुक में से फिर पार्ट वन को वोच करना है समझना है फिर पार्ट टू को और पार्ट टू में भी हम जैसे हम कहते हैं एक पंथ दो काज प्रयास एक बार किया लाब दो बार तो हम इ यह प्रियास आप एक बार करेंगे, एक बार बोच करेंगे, और आपको चार प्रकार का लाब इसमें मिलेगा, पहला तो यह एक कॉम्प्रिहेंशन, पैसिज की कॉम्प्रिहेंशन, अर्थात पथन बहुत, कैसे हम पैसिज के निचे जो क्वेस्टन होते हैं, आंसर उसके किस श्क्राइब, एक लिखने का चुछ स्टाइल होता है तौं सीखेंगे, चाहिए वो पैसिज आनसीन हो, आप थित गध्याँस हो, या फिर टेक्वल स्टम्र्च, किसी प्रकार का जाएए, यह तरीकि घ्य नहीं का उत्ट है, और 5 मार्क्स का सबस्तों का दोनों का तरीका न तो यह दिया आप जहान से देखेंगे तो comprehension से related है, comprehension के benefit बहुत है, पठन बोध के, कि आपकी pronunciation में सुधार होगा, पढ़ना आ जाएगा, आपको understanding में increasing होगी आपकी vocabulary, vocabulary, sabda वली बंढ़ार, जो सब्दों का जो बंढ़ार होता है, उसमें विरिदी होगी, तो भैदा इखेद है, comprehension का तो, comprehension का तो, पठन बोध का तो, ठीक है ना, tense की हमें जानकारी, एक पंथ चार काज जैसे हमने आभी कहा है, चार प्रकार के लाब, tenses की जानकारी हो जाएगे, कौन सा tense में प्रयोग हुआ है, वाब के बारे में जानकारी होगी, और कैसे हमने answer लिखने है, और comprehension के अंदर किस प्रकार हम, textual passes हो, या unseen passes के answer लिखेंगे, तो, चार प्रकार के लाब हमें हो जाएगे, और reading साथ में, reading भी हो जाएगे, और pronunciation हमारा सही होगा, ठीक है, तो आपने पहले part 1 को ध्यान से बोच करना है, textual, सभी, आपने text, textbook में से, पूरे lesson को पढ़ना है, फिर part 1 क को ध्यान से ओच करना है, और फिर part 2 को ध्यान से देखना है, ठीक है, a letter to God, the first lesson of first flight, first flight जो भूक है, हमारी उसका first lesson है, a letter to God by G.L.Funites, part 2, let's start, पहले हम पैसिज को ध्यान से बढ़ते है, all through the night, लैंचो, thought only of his one hope, all through the night, सारी रात, through the night, सारी रात, क्योंकि उसकी फसल जब खराब हो जाती है, नस्ट हो जाती है, तो सारी रात परिशान रहता है, और सोचते रहता है सारी रात, कि अब क्या होगा, क्या भगवान मेरी सहता करेंगे, लेकिन उसे विश्वास है कि भगवा उसकी सहता कि जुरूर करेंगे, all through the night, सारी रात, लैंचो, thoughts, सोचता रहा, thought, second form, past indefinite, past indefinite में, यानी simple past में, कोईची फोर्म आती है, second, think, t-h-i-n-k, think, thought, thought, लैंचो, thoughts, सोचता रहा, only of his one hope, अपनी अकेली एक ही, आशा, hope, आशा के बारे में सोचता रहा, आशार था तो उमीद, एक ही उमीद थी, और उमीद कोईची थी वो, the help of God, भगवान से मिलने वाली सहता, भगवान, God, whose eyes, जिसकी आँखे, whose का मतलब God की, भगवान की, जिसकी आँखे, as he had been instructed, जैसा कि उसे बताया गया था, जिसे हमारे पूर्वज, जो हमारे बड़े ल लोग होते हैं, वो हसे में समय पर हमें अच्छी बातें बिताते रहते हैं, तो लेंचों को भी बताया गया था, बुद्धिमान लोगों के दवारा, उसके घर के बड़े बुढ़े जो लोग हैं, बड़े लोग हैं, जो समिदार लोग हैं, उनके दवारा, कि भगवान की और ईखेर ने देखते हैं। आखते हैं यहां लेकिन यहां एड के साथ वाव भाब पसट्परफेक्ट 90 नेmonωकर के 10 мंद ईभा दिया है See first point में देखती है क्या Everything परतियक चीज वह देखती है, छाए हम कुछ भी करें हममारी सv प्रकार की गतिवीदी भगवान को पता लगता रहता है हमारी सब प्रकार की गतिवीदियों के बारे में Even What at Silent Rest में What Also what is deep in one's Conson 될 सम space इस अपन शेंस अंत्रमन नावन के रूप में इसका प्रयोग यहां हुआ है इक कॉंसेस भी होता है काॉंसेस और यहां और जीसे हम कहते हैं सचेत जो एजेक्टिव के रूप में आता है yug as an adjective क्या होता है वो कॉं सेस्स ये ऐ कॉंसेंस इसमें N है उसमें कांसेंस में देखें के हम ऑन सी आई यहां तक तो स्पेलिंग देखो सेम हैं इसमें इसमें फॉम लगा देंगे C आई यूस यह बन जाएगा conscious conscious चेट अवेर होना adjective के रोप में आगा यह conscious और यह है conscience conscience यह ना उनके रोप में अंतरमन हमारा जो अंतरमन होता है उसके बारे में भी वो जो अंतरमन होता है जो गहराई में हमारा जो दीप गहराई में हमरा जो अंत्र मनोता है उसके बारे में उसके आंखे किसके आंखे हुजाईज भगवान की आंके जैसा कि उसको उसको बताया गया था See Everything हर चीज को देखती है किसके आंखे भगवान की आँखे और ये हम Game कौंन उसमें से हटा दे है कौंन और S-C-I-E-N-T-I-S-T scientist, scientist, S-C-I-E-N-T-I-S-T scientist, उवए गयानिक हो जाता है फिर noun के रूप में, तो इस प्रकार हम देखते हैं कि world, world building में या world formation में हमने grammar में topic बड़े ध्यान से किया है, discuss, उसको भी आप देख सकते हैं कि किस प्रकार सब्द निर्मान, सब्द रजना हम क तो यह consensus है और यह conscious है, conscious, conscious, यह consensus, आंतरमन, लेंचो, वयज, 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 लेंचो, वयज, लेंचो, वयज, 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 वयज बहल की तरह काम करता था, वाज एन ओक्ष ओफ ए मैन, ऐसा आदमी जो बहल की तरह काम, जैसे हम कहते हैं कोलू का बहल, यानि बहुत ज़्यादा काम करने वाल, बहुत ही मेन था, यहां उसकी स्ट्रेंथ को दिखायागा, कि कितना स्ट्रोंग है वो, स्ट्रेंथ है उसके अंदर, बलसाली है वो लैंचो, लैंचो वाज एन आउक्ष ओफ ए मैन, बहुत मेन थी वैक्ति था, वाकिंग लाइक एन एन एनिमाल इन दा फिल्ड खेतों में, एक पसु की तरह काम करता था, पसु की तरह काम करने वाला, वाकिंग, बहुत मेन थी वैक्ति था, कौन लैंचो, बट स्टिल ही न्यू परन्तु फिल भी वह जानता था, न्यू, सैक्ड फोर्म है ये, सैक्ड फोर्म, पास्ट इंडेविनेंट में, सैक्ड फोर्म आती है, नो न्यू, नोन, क्या जानता था, हाव तू राइटे, कैसे लिखना आता, तो वो लिखना जानता था, ये नियू कि वो क्यों में हिंट करता था, और बैल की तरह काम करता रहता, ता कठोर परिश्र में था, उसको मतलब लिखना निया तल, लेकिन उसको लिखना भी आता था, बट स्टिल, उसने लिखना शुरू कर दिया, बगें शुरू कर दिया, second form, past independent, begin to write a letter, which he himself would carry to town, लिखना शुरू कर दिया, एक पत्र को, which he himself swam, ले जाएगा, would carry ले जाएगा, कहाँ पर to town, शहर में, कस्बे में, and place in the mail, mail box अर्थात, डाक के द्वारा उसको भेजेगा प्लेस वहाँ डाल देगा लैटर बॉक्ष में ये लैटर लिखने की बात जब हम कहते हैं कि he began to write जो आगामी जो संडे आया उसने सुबह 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 लिखना शुरू कर दिया क्या लैटर जिसे वह स्वयम ले जाएगा वुड कहरी टू टाउन सहर में कस्वे में एंड प्लेस इंदा मेर डाक में डाल देगा ठीक है न ये तो देख लिए आपने इट वाज नथिंग लैस दैन अलेटर टू गॉड यह केवल बगवान के नाम लिखा गया पत्तर था और कुछ नहीं था It was nothing, कुछ नहीं था इसके लाग़ कुछ नहीं था केवल क्या था? अलेटर टू गॉड केवल बगवान के नाम लिखा गया पत्तर था तो इसमें हम जब देखते हैं न यहां लेंच वाज यहां बड़ी सुन्दर सब्दों में उन्होंने मैटफा का यूज किया यहां पर रूपक अलंकार का कैसे जैसे दूसरे जो पैसिज है लेस्न के अंदर जब आप पढ़ेंगे उसमें देखेंगे एक जगह आपको लिखा में लगा जमे हुए म्यूलाइब मौती जजंए हुए मोती है वो हूं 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 हीं हैं उउस्पिन हैं बुदन गल्ष और दूसरे पैसिज में हैं जो लेशन के दुसरे पार्ट में आप करता है आरेनी विडमना एक तरह से एक विएंग की स्थिति बन जाती है कि वो बंच भूव करोग घorts ला-व बिंट्र ऐसा जैन्य तो इसमें यह ले सàn तो थेक है नव Show नलशेने अधर वन Bundestag मालंकार fan mer का हम कैसे पता चलता है उसमें यह तो चार्ध का प्रहुट किया जाता या ला date जैसे दा फिल्ड वाज एज वाइट एज इफ कवर्ड विद शॉल्ट ऐसे सफेद हो गया कि यह नमक से ढख गया हो तो उसकी तरह उसकी तुन्ना के गई है तो यह सिमली के रोप में उप मालंकार का भी प्रयोग इसमें किया है और इसमें एक हुमर स्टोन भी है हुमर स्ट एक मजाकी हंशी मजाकी स्थीति भी तो बन जाते है इसमें बन जाती है क्यों जब ड़ाकी आया उस पत्त्र को निकालता है लेटर बोक्स में से और देखता है लेटर टू गोड गोड के नाम रेएप पत्तर तो अशय लग जाता है जौर-जौर से और देखता है कि लेकिन थोड़ी देर के लिए तो इसमें हशी मजाग का मोहल भी तो बन जाता है ठीक ना तो हम इसमें जो फिक जो सपीच है लिट्रेरी जो हैं डिवाइसी की बाद करते हैं तो इसमें बड़े सुन्द धंग से मेटाफर रूपक अलंकार का प्रयोग आरेनी विनमना अर्थ लाइनों का प्रयोग किया गया है और शेमली उपमा का प्रयोग भी इसमें अच्छी तरह से किया है तो इसमें हम देख रहे थे किस प्रकार हमने पैसेज को पढ़ा अब इसके क्वेस्चन के आंसर लिखते हैं हम नेम रचैप्टर एंड इस ओथर यह हर पैसेज में आपक ज्याद करने हम आपको उन मार्क्स मेलते हैं सञ्धी से नेस्ट क्या है टू वट। वट कई आपो और आनली बहुत करते हैं हो यह थे थे अपने सब्दों में लिखना है अंसर क्वेस्चन की हैलप लेकर के जैसे इसमें क्या है वाट काइंड ओफ ए मैन वाज लेंचो किस प्रकार कादमी था जब हम देखते हैं कि लेंचो एन आक्षा ओफ ए मैन वाकिंग लाइक एन अनिमें इन फिर्ज मतलब क्या है कि वह है बहुत मेंग था बैस इसका मतलबSean यह है महँत मेंटी था तो इसका एनसर हम यह लेंचो यह यह हार्ड वरकिंग म यह पूरी लाइन इस्पर का लिखने की जोड़त नहीं है अपने सब्दों में बनाना है ना इसका मतलब भी तो वही है एन ओक्स आफ ए मैन इसका मतलब हार्ड वर्किंग ही तो है तो हम लिखेंगे वही हार्ड वार्किंग में कि वहार्ड वार्किंग तो आपने सब्दों में आनसर में अन्से ना चाहिए वह उन्सीन पैसे और टैक्श्ट वह नेक्स्ट की से डिड लैंचों राइट या अब इसली डिड़ है देखो मैंने पहले का था टैन से शेम रखना है अन्सर में भी डीट का मतलम यहां पर past indefinite, तो answer भी इसका past indefinite में ही होगा, और उसमें second form हो जाएगा answer में, जो कि डीट के साथ तो first form आती है, इसमें first form है, जब answer लिखे में तो deed कट जाएगा, और right की जाया क्या जाएगा, wrote second form हो जाएगी, और question के अनुसार ही answer बना ना, देखो, क्यासे? लेंचो ने Movie देंगे किसे नाम पत्तर लिखा to whom किसे भेजा जो पत्तर लिखा किसे भेज that अब तो कियों की कि कि कर्षा संप deft यह दिहान रखना आपने, दस नम्बर के आपकी टारिफ पक्की हो जाएगी, लेंचो रोट या लेंचो की जगह ही भी लिख सकते हो, आप लेंचो रोट या लेंचो रोट एलेट टू गवर्ड और गवर्ड की स्पेलिंग यहां से देख लो, असलिए तुम्हें आप सब को पता है यह जी ओनी गोर्ड होता है, जी कैपिटल लिखना आपने इध्याना कना है, दुबारे देखो लेंचो रोट, राइट का रोट हो जाएगा, सेंग्ड पोर क्योंकि डेड यह यहां दू या डज हो ना, डेड की जाए, दू यहां हम फर्स्ट पोर्म लिखेंगे, और सब्जेक्ट इदी थर्ड परसंट सिंग्ड रोओ, फिर फर्स्ट पोर्म के साथ ऐसी है, यह यह जी लगा देंगे, तो रोट हो जाएगा, लेंचो रोट रोट लेटर टू गोर्ट, वट वाज लेंचो इन राइटिंग दा लेटर, जो लेटर लिखने का क्या करना चाहता था, तो इसका आणसर क्या हो जाएगा, लेंचो वांटिड, वांटिड, डबलू एन टी एट, वांटिड, लेंचो वांटिड, तू गैट मनी किसे, फ्रोम गोर्ड, इसका आण से देखी दोबारा, वट वाज लेंचो पापाज इन राइटिंग दा लेटर, लेटर पत्र लिखने का उसका उदेश्या क्या था, किसका लेंचो का, क्या उदेश्या था, तो इस देश्या क्या था, धन प्राप्त करना किसे, भगवान से, लेंचो वांटिड, डबलू एन टी, वांटिड, लेंचो वांटिड, टू गैट, प्राप्त करना चाहता था, यह एक तरह से हमने शिनानिम देखने हैं शिनानिम प्रियावाची सब्समानार्थक जिसका जो मीनिंग होता है ना एक तरह से मीनिंग जब हम देखते हैं इसमें अपोजिट वर्ड भी पूछा जा सकता है एंटनिम एंटनिम विप्रिताः तक सब्समें नेकिन यह कहता है फ्रों Uhfैन फ्राम्ट प्राइश के वर्ड जिनका मेनिंग होता है adnes के इसमें हमस्तल बेखते हैं एन ऑउक्स आफ ऐसमेंन तो हाड़ वकी मैंन की ज़ा जाएगा इसका जो मेनिंग क्या है एन ऑउक्स ऑफ ऑस इंगे इसका उन्सराज जएगा और इन दा ऑरली मॉर्निंग शुवे शुमेरे क्या देखो कहां पर हम देखते रहेंगे इसको दा फॉल्वाइग संडे एट ड सब्सक्राइब करते हैं हमने देखा इसमें मैटाफ़ा आरेनी एंड सिमले का प्रियोग और हिमर टॉन भी इसमें यूज हुआ है और बहुत इंपोर्टेंट यह स्टोरी लिखी है जी एल फिनिटिस जी ने एलेटर टूग और भगवान के नाम पत्तर फार्म खेत दिखाया इसमें और आरेनी एक विडमना भी इसमें बढ़ जाती है कि वो जो बंच ऑफ क्रूक्स है ना वो तो बहुत काइंड पर्सन है उन्होंने तो एक दे डिड़ एक्ट ऑफ काइंड नेस एंड चैरिटी जो इंप्लोई है फॉस्ट अपिस के दे डिड़ एक्ट ऑफ परकार जो परकार जो फॉसके दिमाग में नहीं है उसको तो बहुत विश्वास आए कि भगवान तो गलती करी नहीं सकते हो तो उन्होंने तो पूरे हंड़ पिसाओं से बहुत यह बेजेंगे मेरे पास तो सत्रा है थर्टी ओ सकता है इन्होंने गड़बड कर दी हो लेक कुए फार में है काम चल जाता है दोबारा फिर पत्तर लिखता हो कि मेरा धन जो बचा हुए हो आप इस दे हो तो एक जो हम कहते हैं ना बहुत सी करम चारी जो इंपनों यह तो इस इंसान होने के नाते हमने आपस में एक दूसरे की हैं चाहिए लेकिन बगवान के नाम पत्तर लिखा लेकिन बगवान के उन आद्मियों के मैध्यम से इंप्लोईज के मैध्यम से डरेक्ट भगवान फोड़ी पैसेज़ेगा किसी किसी के मैध्यम से कोई लोग ए scientific कितने के लोग हैं और हम सिसे बात पर यह कह सकते हैं कि आपस में हमने एक दुसरे की हर ले का सकते हैं कि साथ ही हाथ बढ़ाना सबहुत हें, कि हम हाथ क्ष़ुक करेंगे कि सब्सक्राइर डुसरे के लिखा हम किसी कुन conditional whose भला किया है किसका लैंचो का हात बढ़ना साथ की एंडो चैप अधि यह फ़ीडरा को चैप तुम आज आजाया है हाथ बढ़ाना है हमने सहता करने हैं हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर ख़दम भाया सागर ने रश्टा छोरा भरबत ने सीश चुकाया हौलादी है सीने अपने हौलादी है बाहे हम चाहे तो पैदा कर दे चच्चानों मेरा साथी हाथ बनाना साथी हाथ बनाना थाथ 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 बनान